वैवाहिक जीवन के अंदर क्या आपने वैवाहिक बलातकार यानि मैरिटल रेप शब या उसका होना का भी सुना है? जब विवा हो गया तो भी बलातकार किस तरह हुआ? कहां से आया ये शब? अरे आप बिल्कुल भी न चौकिये क्योंकि ये होता है कैसे? बिल्कुल मैं बता हूँ इस बारे में दरसल समाज के द्वारा स्विकृत एक वैवाहिक संबंद में कई बार साती के जोर दबलदस्ती से संबंद बनाने वाले रवाईये ने कई महिलाओ के वैवाहिक जीवन को नरक से बत्तर बना कर छोड़ गया है ऐसे समिदंशील मामलों को लेकर कई आशिकाओ पर एक साथ दिल्ली उचितन म्याले ने सुनवाई की जहां कई गंभी टिपडियां म्याले की पीड द्वारा की गई तो चलिए आपको विस्तार से बताते हैं क्या है पूरा मामला नमस्कार, मैं सुमित और आप देख रही है मीडिया दर्बार मंगलवार को विवाहिक बलाकार यानि कि मैरिटल रेप के अपराधितरन की मांग कर रही आचिकाओ पर दिल्ली हाई कोर्ट में सुनवाई हुई जिस पर राजित सक्धर और जस्टिस हरी शंकर की पीट ने कोर्ट में एक महत्पूर्ट जिरे में सवाल खड़ा किया है कि कैसे एक शाजिशुदा महीला को संबंद से इंकार करने के अधिकार से वंचित किया जा सकता है जबकि बगेर सहमती के संबंद बनाने पर अन्यको बलगकार का मामला दर्च कराने का अधिकार है जस्टिस सक्धर ने कहा कि सेक्स वर्कर को भी अपने ग्राह को ना कहने का अधिकार है उन्होंने ये भी कहा कि जब पती की बात आती है तो एक महीला जो पत्नी भी है उसे इस अधिकार से कैसे दूर रखा जा सकता है उन्होंने कहा आपने सेक्स वर्कर का उधरन दिया है वह कभी भी ना कह सकती है क्या एक पत्नी को इससे नीचे रखा जा सकता है एमिकस क्यूरी और वरिस्ट अधिवक्ता राजशेकर राउ ने कहा है कि अगर कोई जबरदस्ती करता है तो सेक्स वर्कर को भी वेक्ति के खिलाफ आरोप लगाने का अधिकार है वहीं एक याशिका करता की तरफ से कोर्ट में पेश हुई वरिस्ट अध्वोकेट करूना नंदी ने कहा कि शाजी के मामले में संभोग की अभेक्षाय होती है इस तरह सेक्स वर्कर के मामले में भी हाल यही है हाला कि जस्टिस हरी शंकर ने कहा कि दोनों चीजों को एक समान नहीं कहा जा सकता उन्होंने आगे कहा कि इस बात में कोई शक नहीं है कि मैला ने बहुत सहन किया है लेकिन हमें उस वक्ति के पई नामों को ध्यान में रखना चाहिए जो 10 साल की सजा के लिए उतरदाई है मैं फिर दोहरा रहा हूँ कि धारा 375 का प्रावधान यह नहीं कहता है कि रेप पर सजा नहीं मिलने चाहिए सवाल यह है कि क्या इस मामले पर बलतकार की तरह सजा दीदानी चाहिए उन्होंने साथ ही कहा कि अगर हम हा कर रहे हैं तो हमें यह दिमाग में रखना चाहिए कि हम एक विधाई प्रावधान को खत्म कर हा कर रहे हैं और हम यह कह रहे हैं कि 1335 में शामिल हर चीज लागू होनी चाहिए फिर भले ही पार्टिया आपस में शादी शुदा क्यों ना हो इस पर राव ने तक दिया कि बलतकार बलतकार होता है इसलिए इस मामले पर कुछ भी सच्चाई को नहीं बदल सकता शेष अदलत के कई फैसलों के हवाले से वरिश अधिवक्ता राव ने कहा है कि कोर्ट ने लगातार ये कहा है कि दुशकन एक महिला के अधिकारों का उलंगन करता है और ये समाच के खिलाफ एक गंबीर अपरात है इस महत्रपुर मामले पर कोर्ट ने शुकरवार को सुनवाई जारी रखने का फैसला किया है माना जा रहा है कि उस दौरान राव अपनी दनी ले खत्म कर सकते हैं आपको बता दे कि इससे पहले केंज सरकार ने कोर्ट को जानकारी दी थी कि वे इस मामले में सकरात्मक कदम उठाने की प्रक्रिया में है बेंच ने कहा था कि वे इस मामले की सुनवाई अगले सब्ता तक जारी रखेंगे अगर सरकार अपवाद को खत्म करने का फैसला करती है तो यह जज के फैसले लिखने की परिशानी को बचाएगा आपको बता दे कि दिल्ली उच नियाले ने मंगलवार को कहा था कि विवाहित और आविवाहित महिलाओं के सम्मान में अंतर नहीं किया जा सकता और कोई महिला विवाइट हो या ना हो उसे आसमती से बनाय जाने वाले यौन सम्मंद को ना कहने का दिकार है अजलत ने कहा है कि महतुपूर बात यह है कि एक महिला महिला ही होती है और उसे किसी सम्मंद में अलग तरीके से नहीं तोला जा सकता उचि न्याले ने कहा कि यह कहना कि अगर किसी महिला के साथ उसका पती जबरन यौन सम्मंद बनाता है तो वे महिला भारतिय डंड सहीता की धारा 355 तरियाने बलतकार का सहारा नहीं ले सकती और उसे अन्य फौशजारी या दिवानी कानून का सारा लेना पड़ेगा ठीक यह वे वाहिक बलतकार को अपरादिकरन करार दिये जानेका इलोद करने वाले याचिकाओं की सुनवाई करते हुए पीट में पूचा ये दिवे विवाहिता है तो क्या उसे ना कहने का अधिकार नहीं है न्याएमूर्ति रादीव शंधर और न्याएमूर्ति सी हरीशंकर की पीट ने कहा कि भारतिय दंड सहीता की धारा 357 के तहट पती पर अभियोजन चलाने से छूट ने एक दिवार खड़ी कर दी है और अदालत को ये देखना होगा कि ये दिवार सलिदान के अनुछे 14 यानि कानून के समख समानता और 21 यानि व्यक्तिकस स्वतंत्रता और जीमन की रक्षा का उलंगन करती है या नहीं अब सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि क्या दिल्ली उचितम नियाले की एपी महिलाओ के समान को सर्वो पर ही रखेगी या फिर कोई नई व्यवस्ता का आदेश पारित करेगी या फिर याशिका करताओ के लिए कोट कोई राहत प्रदान करेगी इस मामले पर और अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए हमारे यानि मीडिया दर्बार के साथ फिलाल के लिए इस रिपोर्ट में वस इतना ही धन्यवार